जितने भी इंवेस्टेर हैं सब लोग एक ही चीज़ सूचते कि कोई मुझे एक ऐसा स्टॉक मिल जा जिसका वेलुएशन बहुत ही अच्छा हो और आने वाले दिनों में वह बहुत अच्छा है रिटन भी दे तो हां दोस्तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा ही स्टॉ लाया हूँ जो बहुत ही अच्छा है अगर आप बंद कर कभी उसमें पैसा डालते हैं तो दोस्तों माली जो कुछ भी हो चाहे ना हो लेकिन आपको बैंक से बैंक जितना परसेंट देता है एक साल में उतना ही आपको डिविडेंट ही देडा लेगा ठीक है मतलब बैंक में जो 7% का आपको डिविडेंट ही पे कर देगा उसका बात जो इंटरेस्ट हो मतलब कि दोस्तों जो शेर में फ्लक्ट्वेट होगा वो प्रॉफिट अलग है तो कौन सा ऐसा स्टॉक है जिसमें सिफ्टी है सियोरिटी है और उसका दोस्तों एक बात मैं आपको बताओं तो अब भी खुस हो जाओगे उसका जो प्रॉजेक्ट है तीस साल का प्रॉजेक्ट वो पहले ही साइन कर चुका है मतलब तीस साल तक आने वाले दिनों में उसको कोई भी दिकत नहीं होने वाली है तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं आप देख रहे हैं परफेक्ट और इस यूटूब चैनल में आपको एक दिन पहले ही बता दिया जाता है कि कौन सा स्टॉक का प्राइस इंक्रीज या डिक्रीज होने वाला है जिससे आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो अगर लॉस है तो एक्जिट भी कर सकते हो तो ये वो स्टॉक है दोस्तों जो जो इसका करेंट प्राइस चल रहा है यहां पर देख सकते हैं अरॉण 62 के आसपास चल रहा क्यूंकि इसमें आज यहां जो देख सकते हैं 5-6% की तेजी है दोस्तों यह आने वाले दिनों में आपको बहुत बहुत अच्छा रिटन दे सकता है बेही चक इसमें आप जो है अच्छा पैसर लगा सकते हैं यहां देख सकते हैं अभी जो करेंट प्राइस इससे बहुत-बहुत अच्छा रिटन मिलने वाला है और मैं आपको बता देता हूं कि क्यों और क्या होने वाला है यह स्टॉक में और मैंने दोस्तों इस वीडियो के थबनेल में मैंने लिखा सोच ये अगर किसी को core business free मिल जाए तो कितना अच्छा है तो दोस्तो आपको ये बहुत अच्छे और सस्ते valuation पर मिल रहा है और मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तो यहां देख सकते हैं अभी जब ये stock उठना start किया था थोड़ी ही कुछ दिन पहले तो देख 35 years के लिए contract sign कर चुका है मतलब आने वाले दिनों में 35 साल तक इसको कोई ऐसा दिकत नहीं होने वाला जैसे को कुछ होते हैं कि project मुझे नहीं मिला ये मुझे नहीं मिला तो company का क्या होगा आप थोड़ा इसको रुखना पड़ेगा जो भी है इसको आने वाले जो future में इसक हैं तो आप आपको कितना देगा ज्यादा ज्यादा 7% देगा मतलब आपका fix तो अगर आप इस company में पैसा लगाते हैं तो आपका fix return ओलग से मिलेगा मतलब जियो डिविडेंट ये company जो है कि करती ही है हर बार ठीक है हर बार दोस्तों ये dividend पे करती है मतलब हर एक साल में year on year ठीक है और यही दोस्तों जो है बहुत अच्छा advantage है dividend प्लस अब जो ये stock में देख सकते हैं एक महिने के अंदर में 10% का return मिला है 11% का return और आने वाली दिनों में आप देख लिजे इससे भी अच्छा return आपको मिलने वाला है और कुछ दोस्तों टेक्निकली जो है valuation में आप लोगे समने यहां पर दिखाना चाहता हूँ यह सारा एक ही बार में आपको अच्छा है यहां पर देख सकते हैं और brokerage का जहां तक बात रही दोस्तों वो जो है 100% बोल रहे हैं कि आपको यह stock खरीदना है 100% वो बोल रहे हैं कि आपको यह stock खरीदना है ठीक है तो 100% का मतलब यह नहीं होता है कि मानलीजी आपके पास आपका जो capital है वो 1 lakh रुपीज है आपके पास only 1 lakh रुपीज है ठीक है और आप सारा पैसे एक ही stock में डाल दे वो गलत है कितना भी अच्छा stock क्यों नहीं हो आपको थोड़ा सा तो diversification रखना है ठीक है तो इसका मतलब यह नहीं कि आप सारा पैसे इसी stock में लगा दे दोस्तो quarter 2 में quarter 3 और quarter 4 भी नहीं किया लेकिन अब जो आने वाले quarter दोस्तों उसमें भी यह अच्छा जो है performance करके आपको दिखाएगा और यहां पर देखिए financial trend में आपको दिखाया जा रहा है profit के मामले में यह company कैसी है ठीक है तो यह देख लिजिए profit के मामले में हम देख सकते हैं 2016 से लेके 2019 तक ठीक है तो दोस्तों देख लिजिए यह जो company 2016 में 0.32 थी और आज के date में देख सकते है 0.42 है मतलब जो भी है दीरे दीरे increase हो रहा 2018 में जब quarter result में ने बोला दोस्तों थोड़ा खराब था लेकिन अब जो performance आ रहा है यहां पर direct देख सकते हैं यहां देखे 32 32 से यहां देखे 42 है जादा change नहीं हुआ लेकिन आपको यह देखना है कि 2018 में इसको जादा problem हुआ था लेकिन उस problem से भी यह overcome आ चुका है मतलब ब return दे भी सकती है लेकिन अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो आप एक investment के बेसे से खरीद सकते हो investment के बेसे से थोड़ा थोड़ा करके खरीद सकते हो ठीक है साल दो सल के लिए आप खरीद सकते हो बहुत अच्छा stock है दोस्तों आने वाले दिनों में मान लो कि कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनको daily काम करना पसंद ना हो जैसे कि आज खरीदना कल बेचना या इंट्रेट वगरा future option कुछ भी पसंद ना हो उनको तो वो ऐसे stock को खरीद सकते हैं अपने portfolio में रख सकते हैं जिससे आने वाले दिनों में उनको अच्छा return भी मिल जाया और ज्यादा परिसान भी ना हो तो ये जो stock है वो long term के लिए है अच्छा performance के साथ आपको देगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like करके increase किजेगा दोस्तों और अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लिजे आने वाले वीडियो में हम फिर से बताने वाले हैं कि कौन सा stock का price increase या decrease होने वाला है